हे एवरीवन, आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही प्यारी सी रेसिपी और ये इतनी ज़्यादा हेल्दी है और साथ के साथ ये इतनी मज़ेदार डिलीशियस बन करके आती है कि अगर आपने इसे एक बार ट्राई किया तो ये डेफिनेटली आपके हफ्ते में एक बार बनने वाली रेसिपी तो हो ही जाएगी। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और यकीन मानिए इतनी स्वाद की बनती है कि आपके घर में बड़े बच्चे सब इसे बहुत पसंद से खाएंगे। तो वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक ज़रूर बने रहें और अगर आपको मेरी रेसिपी, मेरे वीडियोस पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज लोबिया मसाला करी की रेसिपी। ये है लोबिया जिसे ब्लैक आइड बीन्स भी बोलते हैं और ये बहुत हेल्दी होती है। और इसी लोबिया को मैं एक कप लोबिया को ओवरनाइट सोक करके रखी थी और आप देख सकते हो कैसे ये फूल गए हैं अच्छे से और ऑलमोस्ट दो कप के हो गए हैं। जैसे हम मटर या छोले या चना बनाते हैं, सेम प्रोसेस से हम लोबिया को भी बनाएंगे। तो यहाँ पे गैस पर मैं ले रही हूँ एक प्रेशर कुकर और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ ओवरनाइट सोक्ड लोबिया। मैं एक कप लोबिया डाली थी जो फूल करके दो कप हो चुकी है। इसमें हम डालेंगे एक ग्लास पानी और इसी के साथ इसमें मैं एक चौथाई चम्मच ऐड कर रही हूँ हल्दी और आधी छोटी चम्मच के करीब में मैंने ऐड करा है नमक। इनको एक बार हम अच्छे से मिक्स करेंगे और प्रेशर कुकर के लिड को लगा करके मीडियम फ्लेम पे हमें चार से पाँच पूरी विसल आने तक लोबिया को कुक कर लेना है। उसके बाद जब लोबिया कुक हो जाए तब हम उसमें तड़का लगाएंगे, आई मीन मसाला लगाएंगे। तो यहाँ चार से पाँच पूरी विसल आने पर मैंने लोबिया को कुक कर लिया। प्रेशर कुकर के प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने दे और बस यहाँ लोबिया जो है अच्छे से बॉयल हो चुकी है। मैं आपको एक तोड़ करके दिखाती हूँ, आई मीन मैश करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से ये कुक हो गई है। अगर आपके कुकर में फुल विसल ना आए तो आप विसल की संख्या को बढ़ा लेना, आई मीन आप छः से सात विसल लगा लेना। अब इसमें एक तड़का लगाएंगे। तो तड़के के लिए मैं गैस पर ले रही हूँ एक कढ़ाई और उसमें ऐड करेंगे two to three tablespoon mustard oil. आप चाहो तो ये लोबिया की सब्ज़ी घी में भी बना सकते हो। इसी के साथ इसमें मैंने ऐड करा वन टेबल स्पून जीरा, दो तेज पत्ता और कुछ खड़े मसाले हैं जिसमें एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का है, एक बड़ी इलायची है, तीन छोटी इलायची है और तीन लौंग है।
ये सारी चीज़ें अच्छे से चटकने देंगे और साथ के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच हींग। हींग जो है वो ज़रूर ऐड करें, कोई भी दाल की रेसिपी हो उसमें हींग ज़रूर ऐड करें, वो पचने में भी बहुत अच्छा होता है और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है हींग से। खड़े मसाले जब चटक गए तब इसमें मैंने डाला एक बड़े साइज़ का प्याज जिसे मैं चॉप कर ली थी। अब इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो मिनट तक चलाते हुए कुक कर लेना है जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। उसके बाद जब प्याज कुक हो जाए तब इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून क्रश किया हुआ गार्लिक। आई मीन दो चम्मच यहाँ मैं लहसुन कूट करके इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास ना हो लहसुन की कलियाँ, लहसुन अदरक का पेस्ट हो तो भी आप ऐड कर सकते हो। उसी के साथ मैंने इसमें ऐड करा एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, एक चम्मच ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पे किचन किंग मसाला और एक छोटी चम्मच इसमें ऐड करेंगे धनिए का पाउडर। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ नमक स्वाद के अनुसार और इसी के साथ साथ इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर। अब इन सारी चीज़ों को, टमाटर और मसालों को हमें प्याज के साथ भून लेना है दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे। जितने अच्छे तरीके से मसाले भून करके रेडी होंगे, जो हमारा लोबिया का टेस्ट है वो उतना ही अच्छा आएगा। तो सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और ढक करके हमें तीन मिनट कुक कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। आप देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं, टमाटर एकदम गल चुकी है यहाँ पे। अब इस पॉइंट पे हम ऐड कर देंगे बॉयल किए हुए lobia. lobia को ऐड कर देने के बाद इसमें हमें ऐड करना है वन टेबल स्पून कसूरी मेथी और एक छोटी चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ गरम मसाला। इसको एक बार अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है यहाँ पे और बस आप यहाँ पे पानी ऐड करके आपको जितनी भी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चाहिए इस सब्ज़ी में उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे पानी ऐड करें और इसे कुक कर लेना है हमें तीन से चार मिनट और ढक करके और बस यहाँ पे lobia masala तैयार है। बहुत ही झटपट से बनने वाली रेसिपी है और अक्सर हम इसे अवॉइड करते हैं, हम घर में इसे बनाते नहीं हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चार मिनट के बाद किस तरीके से ग्रेवी थिक हो गई है। अच्छे से लोबिया तो पहले ही कुक कुक हो चुकी थी प्रेशर कुकर में ही मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गई है। लास्ट में ऐड करेंगे कुछ फ्रेश कटे हुए धनिया के पत्ते और बस आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हो roti के साथ, राइस के साथ या पूरी या पराठे के साथ।
बहुत ही स्वादिष्ट बनी है और हमने तो बहुत इंजॉय करा इसे खा करके। तो अगर आपको भी मेरी रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर आप भी इसे एक बार अपने घर में बनाएं और सबके साथ मिल बांट करके खाएं। डेफिनेटली सबको बहुत पसंद आएगी। और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और उनके साथ ज़रूर शेयर करें जो आपको ये बना करके खिलाएंगी। ऐसी ही इंटरेस्टिंग रेसिपी लेकर मैं ऑलमोस्ट डेली आती हूँ अपने YouTube channel पे, इंस्टाग्राम पेज पे, तो मुझे फॉलो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye and.